स्तोत्र सत्रह, सोलह। निर्दोष की प्रार्थना। एक विनय दाऊद की। प्रभु, मुझे न्याय दिला, मेरी दुहाई पर ध्यान दे। मैं निष्कपट हृदय से जो प्रार्थना कर रहा हूँ, उसे तू सुनने की कृपा कर। तेरे द्वारा मेरा न्याय हो। तेरी आँखें देख लें कि सत्य कहाँ है। तूने मेरे हृदय की परीक्षा ली और रात को मेरा निरीक्षण किया। तूने मुझे परखा और मुझमें कोई दोष नहीं पाया। मैंने मनुष्यों की तरह अपने मुख के शब्दों द्वारा पाप नहीं किया। मैं तेरी शिक्षा के अनुसार सन्मार्ग पर चलता रहा। मैं तेरे मार्ग पर चलता रहा। मेरे पैर विचलित नहीं हुए। मेरे ईश्वर, मैं तुझे पुकारता हूँ, क्योंकि तू मुझे उत्तर देता है। मेरी सुन, मेरी प्रार्थना स्वीकार कर, अपनी सत्य प्रतिज्ञता प्रदर्शित कर। जो तेरी शरण जाते हैं, तू उन्हें उनके अत्याचारियों से छुड़ाता है। तू आँख की पुतली की तरह मेरी रक्षा कर। मुझे अपने पंखों की छाया में छिपा। उन दुष्टों से दूर जिन्होंने मुझे लूटा, उन घातक शत्रुओं से जो मुझे घेरते हैं, उनकी बुद्धि जड़ और कुंठित है। उनका मुख डींग मारता है। वे मेरी घात में बैठे हैं, अब वे मुझे घेरते हैं, मुझे भूमि पर पटकने के लिए। उनकी आँखें मुझ पर टिकी हुई हैं। वे सिंह की तरह मुझे फाड़ने के लिए उत्सुक हैं, घात में बैठे हुए हिंसक पशु की तरह। प्रभु, उठकर उनका सामना कर और मार गिरा। मुझे अपनी तलवार से दुष्टों से छुड़ा। प्रभु, तेरा हाथ मनुष्यों में से और पृथ्वी पर से उन्हें निकाल दे। जीवन में यही उनका भाग्य है। जो दंड तूने उनके लिए रख छोड़ा है, उसे उनसे पूरा पूरा चुका। उनके पुत्र दंड से तृप्त हो जाएँ और अपनी संतति के लिए भी कुछ छोड़ जाएँ। मैं न्याय के अनुसार तेरे दर्शन करूँगा। मैं जागने पर तेरा स्वरूप देखकर तृप्त होऊँगा।